नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Nya Career में। दोस्तों, यदि आपके भी आधार कार्ड में फादर नेम गलत लिखा हुआ है, आप उसको सुधार करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को इसकी पूरी प्रक्रिया बताने वाला हूं। जी हां दोस्तों, लाइव आपके सामने एक फादर नेम करेक्शन करके दिखाऊंगा। तो यदि आपको भी जानना है तो हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन इससे पहले दोस्तों, यदि आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिए, और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले इस वेबसाइट पर विजिट करना होगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, क्लिक करके इस वेबसाइट पर डायरेक्ट आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर विजिट करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन पेज का, देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको सिंपली इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे दोस्तों, आपकी वेबसाइट रिफ्रेश होगी और आपके सामने एक लॉगिन पेज खुल के आएगा। अब इस लॉगिन पेज पर दोस्तों अब इस लॉगिन पेज पर दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पे अपना Aadhaar number टाइप करना है। उसके बाद ये जो कैप्चर कोड दिया गया इस कैप्चर कोड को यहाँ पर फिलअप कर देना है। इसके बाद आपको सेंड OTP पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेंड OTP पर क्लिक करेंगे दोस्तों, तो आपके आधार कार्ड से जो भी mobile number लिंक होगा उस mobile number पर एक OTP जाएगा। वो OTP आपको इस बॉक्स में फिलअप करना है और सिंपली यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको इसे स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है। नीचे आएंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अपडेट आधार एड्रेस का, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे दोस्तों, उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। फर्स्ट ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। फर्स्ट ऑप्शन पर जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से ऑप्शन खुल के आएगा। अब यहाँ पे आपको प्रोसेस टू अपडेट आधार का नीचे ऑप्शन दिखाई देगा, आपको सिंपली इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे दोस्तों, उसके बाद देख सकते हैं आपको यहाँ पे एड्रेस सुधार करने का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको सिंपली सेलेक्ट करना होगा। जैसे आप सेलेक्ट करेंगे नीचे आपको प्रोसेस टू अपडेट आधार का ऑप्शन एक्टिव हो जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपके जो आधार कार्ड में फादर नेम है वो पुराना वाला जो भी होगा वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। दोस्तों आप जो भी अपने पिताजी का नाम सुधार करके लिखना चाहते हैं उसके लिए आपको इसे स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है। नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको एक केयर ऑफ का ऑप्शन मिलेगा। अभी इस केयर ऑफ वाले ऑप्शन में ही आपको आपके पिताजी का नाम टाइप करना होगा। तो केयर ऑफ में आप वो नाम टाइप करेंगे। नाम टाइप करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे एस ओ या, या डी ओ जो भी आप यूज़ करते हैं, यदि लड़का है तो एस ओ यूज़ करेंगे और यदि लड़की है तो आप यहाँ पे डी ओ यूज कर सकते हैं। उसके एस ओ टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे जो है पिताजी का नाम टाइप करना होगा। जो भी आपके पिताजी का नाम है वो सिंपली यहाँ पर टाइप करेंगे। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर देख सकते हैं मैंने मैं यहाँ पे एस ओ रमेश कुमार लिख चुका हूँ। आपको भी कुछ इसी प्रकार से अपना पिताजी का नाम लिखना पड़ेगा। अब यहाँ पर दोस्तों जैसे ही आप इंग्लिश में टाइप करेंगे तो नीचे आपको हिंदी में ऑटोमेटिक कन्वर्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपको कुछ सुधार करना होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, लड़के को आधार कार्ड में यहाँ पे यदि लड़का है तो उसके लिए आत्मज वर्ड यूज किया जाता है। तो यहाँ पे अब आपको ये जो एसओ लिखा है इसमें आपको करेक्शन करना होगा और यहाँ पे आपको आत्मज लिखना होगा।
तो आत्मज लिखने के लिए दोस्तों आप सबसे पहले इसको डिलीट करेंगे, उसके बाद अब आपको यहाँ पे इंग्लिश में ही आत्मज जैसे व्हाट्सएप पर चैट करते हैं वह उसी प्रकार से आपको यहाँ पर लिखना होगा, ये ऑटोमेटिक अभी करेक्शन कर देगा। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों अपने आप यहाँ पर घूम रहा है, जैसे ये इसका प्रोसेस कंप्लीट होता है, सर्वर अच्छा चलेगा तो यहाँ पर आत्मज जो लिखा हुआ वो ऑटोमेटिक हिंदी में अभी लिख देगा। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे इसने हिंदी में ऑटोमेटिक कन्वर्ट कर दिया है। इसके बाद दोस्तों अब आपको जो है आपके पिताजी का नया नाम यहीं पे आपको सुधार हो जाता है, उसके बाद आपको पुराना वाला एड्रेस वापस फिलअप कर देना है। तो पुराना वाला एड्रेस फिलअप करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक पिन कोड का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पिन कोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपके एरिया का जो भी पिन कोड है वो आप यहाँ पे सिंपली टाइप कर देंगे। एड्रेस टाइप करने के लिए दोस्तों आपको आपका सिर्फ पिन कोड और गांव का नाम पता होना चाहिए, बाकी सारा डाटा ये अपने आप उठा ले, ऑप्शन में आ जाता है, सेलेक्ट हो जाता है। जैसे कि देख सकते हैं मैंने पिन कोड डाला है तो उसके बाद ऑटोमेटिक सब कुछ सेलेक्ट होते चला गया है। अब हमें यहाँ पर लास्ट में विलेज टाउन सिटी वाला ऑप्शन मिला है। अब यहाँ पर क्लिक करके हम अपने गाँव का नाम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। जो भी आपके गाँव का नाम होगा वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करिएगा। उसके बाद देख सकते हैं ऑटोमेटिक पोस्ट ऑफिस वगैरह सब उठा एक्सेप्ट कर लेगा, फिलअप हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों नीचे आना स्क्रॉल डाउन करते हुए और यहाँ पे आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, दो ऑप्शन दिखाई देगा। फर्स्ट ऑप्शन आपको मैनुअल अपलोड का है, सेकंड आपका डिजी लॉकर का है। यदि आपकी डिजी लॉकर की आईडी है तो आप डिजी लॉकर का ऑप्शन यूज कर सकते हैं, नहीं है आपके पास डॉक्यूमेंट हार्ड कॉपी में पड़ा है आप उसका फोटो खींचिएगा, पीडीएफ बनाइएगा, उसके बाद आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट यहाँ पे ये एक्सेप्ट कर सकता है, इसके लिए देखने के लिए आपको इस पर क्लिक करना होगा। Select a valid support document type वाले ऑप्शन पे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये सारा डॉक्यूमेंट यहाँ पे एक्सेप्ट कर सकता है ये फादर नेम करेक्शन करने के लिए। तो इसमें से जो भी आपके पास ऑप्शन होगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। हम यहाँ पर तो यहाँ पे S T S C O B C certificate का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से पॉपअप आएगा जहाँ पे ओके पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों अब आपको जो है यहाँ पे देख सकते हैं व्यू अपलोड और डिटेल्स वाला डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको कंटिन्यू टू अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा फाइल मैनेजर की तरफ। अब यहाँ से आप अपना डॉक्यूमेंट अटैच करेंगे। दोस्तों डॉक्यूमेंट सक्सेसफुली अपलोड करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से ग्रीन टी आपको शो किया जाएगा। इसके बाद आपको अब नेक्स्ट बटन पर नीचे मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक प्रीव्यू खुल के आएगा। जो भी डिटेल आपने अब तक आधार कार्ड में दिया है वो सब कुछ आपको अभी नया वाला आधार कार्ड जो भी नया सुधार होकर के आएगा उस पर जो आपको अभी जो प्रीव्यू में डिटेल दिखाई देगा वही डिटेल आपको नए वाले आधार कार्ड में देखने के लिए मिलेगा। तो यदि आपको प्रीव्यू में कोई गलती नज़र आती है तो उसको आप अभी भी एडिट कर सकते हैं।
ये देखिए दोस्तों, यदि आपको कुछ भी अभी इसमें सुधार करने का ऑप्शन लगता है कि कुछ गलती है तो उसके लिए आपको यहाँ पे एडिट अपडेट एड्रेस का ऑप्शन मिलेगा। इस पर क्लिक करके आप उसको अभी भी एडिट कर सकते हैं। यदि आपका सब कुछ सही है तो आपको एडिट पर क्लिक नहीं करना है। उसके बाद आपको ये दो चेकबॉक्स मिलते हैं, इस पर क्लिक करना होगा। इन दोनों पर क्लिक करने के बाद नीचे नेक्स्ट बटन मिलेगा, इस पर सिंपली क्लिक करेंगे तो उसके बाद अब आपको जो है पेमेंट पेज की तरफ रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों यदि Aadhaar card में सुधार करवाना है तो आपको पचास रुपये का फीस पेमेंट कटाना पड़ेगा। फीस पेमेंट कटाने के लिए आप किसी भी यूपीआई या फिर डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड किसी भी चीज़ का यूज कर सकते हैं। पचास रुपये फीस यहाँ पे ये कटने वाली है आपकी। तो आपको यहाँ पे फीस काटने कटाने के लिए अभी दिखाता हूँ अगला स्टेप कैसे आएगा। देखिए दोस्तों, फीस कटाने के लिए आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको इस चेकबॉक्स पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं दो ऑप्शन मिलेंगे। जिसका सर्वर इस समय चल रहा होगा उससे आपको फीस कटाना पड़ेगा। फर्स्ट ऑप्शन आप यहाँ पर रजोर पे का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको मेक पेमेंट वाले नीचे बटन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप मेक पेमेंट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर आपको पेमेंट के ऑप्शन दिखाई देंगे। देखिए दोस्तों, कुछ इस प्रकार से आपको ऑप्शन दिखाई देंगे। अब इसमें से जिससे चाहे आप उससे पेमेंट कटा सकते हैं। सक्सेसफुली पेमेंट कटाने के बाद दोस्तों वापस आपको डैशबोर्ड की तरफ रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप Aadhaar card में Father Name Correction कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।